नमस्कार, आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम स्पॉटलाइट में। दर्शकों, ये वो कार्यक्रम है जिसके माध्यम से हम आपको ऐसे व्यक्तित्वों से परिचित कराते हैं जो आपके लिए प्रेरणा स्रोत हैं। जी हाँ, आज हम बात करेंगे पूनम कालरा जी से, जो मॉटीवेशनल स्पीकर हैं, काउन्सलर हैं, साथ साथ आप लेखिका भी हैं। उनके जीवन से लोग कैसे प्रभावित हो रहे हैं ये हम जानेंगे उनसे बातचीत करके। स्वागत करते हैं पूनम जी का स्टूडियो में। पूनम जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। नमस्कार।
नमस्कार।
पूनम जी, आप स्वयं लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बन चुकी हैं, साथ साथ आप काउंसलिंग के माध्यम से लोगों की समस्याओं का समाधान भी कर रही हैं। और ये सडनली एक झुकाव था आपका, क्योंकि जैसा कि आपसे पर्दे के पीछे बातचीत हो रही थी तो आपने बताया कि आप हाउसवाइफ थी और सडनली ये चेंज, क्या कौन आपका प्रेरणा स्रोत रहा जो आप एक हाउसवाइफ से इस लेवल पर आ गई कि आप स्वयं वीडियो बनाती हैं, लोगों की समस्याओं का समाधान करती हैं, आप लेखिका भी हैं?
सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि मैं अपने आप को हाउसवाइफ कभी नहीं कहती।
जी।
मैं अपने आप को या तो होम मेकर कहती हूँ या क्वीन ऑफ द हाउस कहती हूँ, क्योंकि मैं हाउसवाइफ कैसे हो सकती हूँ?
जी।
मेरी शादी हाउस से थोड़ी हुई है, इसलिए मैं हाउसवाइफ तो बिल्कुल नहीं हूँ। और उसके बाद मेरी लाइफ का ये टर्न कैसे हुआ, ये बहुत ये बहुत लोग मेरे से ये क्वेश्चन करते हैं और सच में ये बहुत मुश्किल है कि आप इस एज में आके यूट्यूब में वीडियो डालो और 275 वीडियोस तक पहुंच जाओ। बस मुझे लगता है कि कभी-कभी भगवान को जो मंजूर होता है ना, वो आपके हाथों से करवा देता है। बस मेरा भी ऐसे ही था कि मेरी लाइफ बहुत अच्छी निकल रही थी और उसके बाद कोरोना आया और लाइफ ख़त्म हो गई, बिल्कुल बिल्कुल लाइफ ख़त्म हो गई। और आप सोचिए कि जो इंसान इतना सोशल हो, उसकी लाइफ घर में बंद हो जाए कि आप किसी से बात ना कर पाओ, आपके घर कोई ना आ पाए, आप घर से बाहर ना जा पाओ, तो आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। और मुझे भी ऐसे लगा था कि मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। और एक दिन की बात है कि मुझे मुझे बहुत घबराहट हो रही थी, इतनी घबराहट हो रही थी कि मेरे को ऐसे लग रहा था कि जैसे मैं घर छोड़ के बाहर निकल जाऊं, लेकिन मैं कर नहीं सकती थी। और मैंने क्या किया, मुझे मैंने यूट्यूब में वीडियो कभी नहीं देखे थे और मैंने अपना फ़ोन उठाया, ना मुझे वीडियो बनाने आते थे, मैंने अपना फ़ोन उठाया और एक वीडियो बनाया और उसमें मैंने एक लड़की की कहानी बताई कि एक लड़की की कैसी कहानी होती है, उसकी लाइफ कैसे निकलती है। और बस मैंने उसको, मैं Facebook में बहुत एक्टिव थी, उस समय भी एक्टिव थी, आज भी बहुत एक्टिव हूँ, तो मैंने वो Facebook में वीडियो डाल दिया।
मेरे वीडियो डालने की देर, लोग घर में वैसे ही परेशान थे, बैठे हुए थे, और लोगों ने उसको इतना सराहा, इतना सराहा कि मैं तो इतनी हैरान हो गई कि वो मेरा वीडियो अच्छा भी नहीं बना हुआ था। मैं बोल रही थी, कभी ऐसे ऊपर देख रही थी, कभी कहीं, मेरे को मेरे को तो वीडियो बनाना ही नहीं आता था। बस लोगों ने मुझे कहना शुरू किया कि वीडियो बना। बहुत लोगों ने मुझे मतलब इतना मुझे कहा, व्हाट्सएप में मैसेजेस, फ़ोन में मैसेजेस, मैसेंजर में, सब जगह पर। और लोगों ने मुझे कह कह के मैंने वीडियो बनाने शुरू कर दिए और मैं छः सात वीडियो तक तो ऐसे मैंने बनाए। उसके बाद क्या हुआ कि मेरा अपना इंटरेस्ट डेवलप हो गया और मैं, मेरे को एक धीरे धीरे एक जुनून सा आने लग गया वीडियो बनाने का। मुझे अच्छा लगने लग गया। मुझे अच्छा इसलिए लगने लग गया क्योंकि जो मेरे अंदर जितनी बातें थी, मुझे बचपन से पता ही नहीं थी कि मेरे अंदर इतनी मोटिवेशनल बातें हैं। मेरे अंदर मोटिवेशनल बातें भरी पड़ी थी पूरी लाइफ की, और वो धीरे धीरे मेरे वीडियो के थ्रू बाहर आने लग गई। और मेरे वीडियो में एक सबसे अच्छी बात पहले वीडियो से लेके आज तक है कि मैं हमेशा सच बोलती हूँ और दिल से बोलती हूँ, और बस लोग पसंद करते गए और मैं वीडियो बनाती गई, मैं आगे बढ़ती गई। मुझे पता ही नहीं चला मैं कब किस दुनिया में पहुँच गई। मैं इंटरव्यूज़ देने लग गई, मैं स्पीच देने लग गई, मैं बहुत कुछ, मतलब मुझे आज की डेट में मैं, मुझे ये सब कुछ बहुत अच्छा लगता है, मेरे को दिल से बहुत अच्छा लगता है। मुझे स्पीच देनी बहुत अच्छी लगती है, मुझे इंटरव्यू देने बहुत अच्छे लगते हैं, मुझे यूट्यूब में वीडियोस बनाने बहुत अच्छे लगते हैं, और लोगों से मिलना तो मुझे वैसे भी बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मैं बहुत सोशल हूँ।
जी, यानी कोरोना ने एक कलाकार बना दिया, वो हैं पूनम कालरा जी।
यस।
जो आपके मन में गुबार था, जो कुछ छुपा हुआ था, वो वीडियो के ज़रिए और आपके कार्यक्रमों के ज़रिए लोगों के सामने है, आपकी पुस्तकों के ज़रिए आपके सामने है। और यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि आपने बहुत अच्छी बात कही कि आप होम मेकर हैं, आपकी शादी किसी घर से नहीं हुई है, आप हाउसवाइफ नहीं हैं। तो यहाँ पर ये सोच भी लोगों को बदलने की ज़रूरत है कि जो शब्द हम गढ़ लेते हैं अपने लिए, उसी में हमारा जीवन ढल जाता है। अगर हम सोच बदल लें तो जीवन वाकई बदल सकता है, जैसा कि आपने अभी कहा। पूनम जी, आप काउंसलर भी हैं और आपके पास बड़े-बड़े केसेस आते होंगे। आपने कोई आपको यादगार केस याद आ रहा है कि जिसको आपने सुलझाया हो और आपको वाकई बहुत गर्व हुआ हो कि ईश्वर ने जो आपको एक क्वालिटी दी है उससे किसी का घर बस सका या जीवन संवर सका है?
मुझे काउंसलिंग की, मतलब आपको मैं बताऊँ कैसी कैसी प्रॉब्लम्स आती हैं। आजकल ज़्यादातर प्रॉब्लम पता क्या है, आजकल की लेटेस्ट और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि लोगों के बच्चे जब बड़े हो जाते हैं और वो जब माँ बाप से अलग रहने के लिए कहते हैं और अलग रहते हैं, तो बच्चे तो बहुत खुश रहते हैं, लेकिन माँ बाप जो होते हैं ना, उनको दिल के किसी कोने में बहुत ख़राब लगता है। मैं उन सब माँ बाप को मैसेज देना चाहती हूँ कि आप प्लीज़ इस बात को इतना बड़ा ना समझ के इसको छोटा सा समझो कि बच्चे हैं जहाँ खुश रहना चाहते हैं, बच्चे, हर इंसान अपनी प्राइवेसी चाहता है, फ्रीडम चाहता है, सब लड़कियाँ फ्रीडम चाहती हैं। अगर वो आपसे अलग होने को कहते हैं या कभी आप ऊपर नीचे घर में रह जाते हो तो इसमें क्या प्रॉब्लम है? और आपका प्यार है, आपके बच्चे आपसे प्यार करते हैं, आप उनसे प्यार करते हो, और अगर ऐसे आप रह जाते हो तो क्या प्रॉब्लम है? आपको अपनी सोच बदलनी पड़ेगी। लेडीज़ को ख़ास तौर से, मदर इन लॉ को ख़ास तौर से अपनी सोच बदलनी पड़ेगी। जिस दिन उन्होंने ये सोच बदल ली और जिस दिन वो अपने आप में रहना जीना सीख गई, जिस दिन मतलब उनको, जिस दिन वो इस बात पर आ गई ना कि मुझे जो अच्छा लगे मैं वो करूँ, तो बस फिर तो लाइफ में प्रॉब्लम ही नहीं रहेंगी। क्योंकि आपको किसी में इंटरफेयर करने की ज़रूरत ही नहीं होती। आजकल ना तो लड़कियाँ ना लड़के, ना बहुएं ना दामाद, कोई भी नहीं चाहता कि आप किसी की लाइफ में इंटरफेयर करो। तो सबसे अच्छा है कि आपको खुद को जो अच्छा लगता है आप वो करने की कोशिश करो, तो आप बहुत खुश रहोगे और आपको ये सारी बातें दिमाग में आएंगी ही नहीं कि मैं परेशान हूँ, ये आप सब कुछ भूल जाओगे, आपको कुछ दिमाग में नहीं आएगा। आपको जो अच्छा लगता है आप वो करो, आप हमेशा खुश रहोगे।
जी, यानी जियो और जीने दो, है ना? समाज का ये संदेश है और उसको आत्मसात कर लें तो जीवन अपने आप संवर सकता है।
यस,
एक समस्या और भी होती है पूनम जी कि वर्किंग है आजकल ज़्यादातर लोग, चाहे अ, मेल हो या फीमेल हो, उनके जीवन में ये समस्या रहती है कि जब वो ऑफिस जाते हैं तो वहाँ की अपनी समस्याएं होती हैं, घर की अपनी समस्याएं होती हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं मेंटल जो हेल्थ है वो प्रभावित होती है। तो किस तरह से इस लाइफ को बैलेंस किया जाए, कैसे आप काउंसलिंग करती हैं ऐसे लोगों की जो बेहतर जीवन जी सकें?
क्योंकि ये तो मुश्किल ही नहीं है ना। आप जब जॉब पे जाते हो, आप घर से ब्रेकफास्ट करके जाते हो, आप हेल्दी ब्रेकफास्ट करके जाते हो। आप लंच, बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि जो लंच घर से लेके जाते हैं, घर से लेके जाते हैं तो ठीक है, और अगर घर से लेके नहीं भी जा पाते, कई लोग बहुत सुबह जल्दी घर से निकलते हैं और लंच नहीं लेके जा पाते, तो आप बाहर खाने के लिए भी आपको बहुत हेल्दी फूड मिलते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती हैं, आपको सिर्फ ढूंढने की ज़रूरत है। तो आप लंच वहाँ पे करते हो और इवनिंग में आप घर में आके अपनी बीवी के हाथ का बना हुआ खाना खाते हो या अपनी माँ के हाथ का बना हुआ खाना खाते हो, तो आप हमेशा हेल्दी पर्सन रहोगे।
जी, ऐसे में कहीं न कहीं मेरा अ, सवाल ये था कि अ, जब लोग जाते हैं, आते हैं तो ऐसे में कहीं न कहीं उनकी अ, जो लाइफ़स्टाइल है वो डिस्टर्ब होती है। साथ-साथ ऐसे में विचारों का जो ओ मतलब एक-दूसरे से समय साथ बिता के जो समय होता है वो नहीं दे पाते। ऐसे में कहीं न कहीं मानसिक विकृति लोगों में, मानसिक अशांति पैदा होती है। उसके लिए किस तरह से लाइफ़ बैलेंस की जाए?
देखो, अगर हस्बैंड वाइफ अपनी एडजस्टमेंट अपने आप कर लेते हैं, एडजस्टमेंट वर्ड्स बहुत ही बड़ा है हस्बैंड वाइफ के लिए, अगर वो अपनी एडजस्टमेंट कर लेते हैं आपस में एक दूसरे के साथ तो लाइफ कोई मुश्किल नहीं है। क्योंकि आजकल अगर हस्बैंड जॉब करता है तो घर चलने बहुत मुश्किल है, और आजकल लड़कियां बहुत एजुकेटेड हैं, और मैं तो खुद कहती हूँ कि अगर लड़कियां इतनी पढ़ी लिखी हैं तो वो घर में क्यों रहें, वो जॉब क्यों नहीं करें, उनको करना चाहिए जॉब, उनको हमेशा जॉब करना चाहिए। और अंडरस्टैंडिंग तो आपस में हस्बैंड वाइफ की हो ही जाती है। सैटरडे संडे सबका ऑफ होता है, आपके पास दो दिन होते हैं, एक दिन आप घर के काम करो और एक दिन आप बाहर आउटिंग करो, घूमो फिरो, मज़े करो, तो आप खुशी खुश हो।
जी। जी, तो दर्शकों, यहाँ पर पूनम जी से बातचीत करके बहुत अच्छा लगा और मुझे लगता है कि आपकी सोच भी ज़रूर बदली होगी। बस सोच बदल लीजिए, जीवन अपने आप बदल जाएगा। यह पूनम जी का संदेश है और इस संदेश को आत्मसात कर लीजिए, क्योंकि अगर ये संदेश जीवन में बना रहेगा तो जीवन सुखी बना रहेगा। पूनम जी, आपसे कहना चाहेंगे कि आप स्टूडियो में आई, इतनी अहम जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्ते।
आप हमारे Santvani channel को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले।